नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civilservices का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने channel study for civilservices में। एक लेक्चर series हम आपके साथ चला रहे थे जहां पे uttar pradesh से जुड़े हुए पुराने वर्षों के mains पेपर के क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे थे। वर्ष 2019 के आज GS1 का डिस्कशन हम शुरू करने जा रहे हैं। तो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, हमारे कुछ यहाँ पे पेड कोर्सेज भी चलते हैं। अगर आपको उसमें इंटरेस्ट हो, आपको उसके बारे में जानकारी चाहिए हो तो दिए गए दो में से किसी भी नंबर पे आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो अपना उत्तर लेखन शुरू करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बातें जानना ज़रूरी है। सबसे पहले जो भी सवाल आपको दिया होता है उसमें कहीं ना कहीं एक कीवर्ड छुपा होता है, एक मुख्य शब्द छुपा होता है। उस कीवर्ड को आपको पहचानना होता है, उसके अनुसार आपको अपना उत्तर तैयार करना होता है। अब जब उत्तर तैयार करने की बारी आती है दोस्तों, तो इसको हम तीन भाग में विभाजित करते हैं। सबसे पहले आप लिखते हैं परिचय या फिर इंट्रोडक्शन। ये जो है आपका जो टोटल आंसर है उसका एक बटा दस भाग का होता है। फॉर एग्जाम्पल आपने पूरा उत्तर अपना 100 वर्ड्स का लिखना है तो आपका जो परिचय होगा वह करीब 10 शब्दों में आपको समाप्त करना होगा। इसमें आप लिख क्या कह सकते हैं, देखिए कोई भी, अ, सब्जेक्ट जिस पे आपका क्वेश्चन पूछा गया है, जो आपकी विषय वस्तु है, उससे संबंधित किसी चीज़ की आप डेफिनेशन दे सकते हैं। जैसे कि वैश्वीकरण के बारे में अगर पूछा गया है और उसके प्रभाव पूछे गए हैं महिलाओं पे, तो आप वैश्वीकरण को परिभाषित करके अपना उत्तर शुरू कर सकते हैं। उसके अलावा इससे संबंधित कुछ फैक्ट या डेटा अगर आपके पास मौजूद हैं तो उसका भी आप यहाँ पे उल्लेख कर सकते हैं। फिर आते हैं हम अपने उत्तर के दूसरे भाग में। यहाँ पे जो क्वेश्चन की डिमांड है, जो मांग है प्रश्न की, उसको मीट करने का हम प्रयास करते हैं। उसके अनुसार हम अपना उत्तर बनाते हैं। उसको मजबूत करने के लिए हम अलग-अलग डेटा देते हैं। हम लोग एग्जाम्पल लिखते हैं, हम लोग फैक्ट्स लिखते हैं। किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट को हम यहाँ पे लिखते हैं जिसने उस पर्टिकुलर विषय के बारे में कुछ कहा हो। न्यायालय के निर्णय के बारे में लिखते हैं, वर्डिक्ट्स के बारे में लिखते हैं। इससे बेसिकली हमारा जो पक्ष है वो और मजबूत बनता है। फिर आता है तीसरा भाग जो होता है निष्कर्ष का। जब हम निष्कर्ष लिखते हैं तो हम कोशिश ये करते हैं कि हम संतुलित दृष्टिकोण अपना रखें। ना तो आप कोई, अ, चीज़ का ज़्यादा पक्ष लीजिए, ना उसके विपक्ष में जाइए। आप एक बैलेंस्ड अप्रोच अपनाने की कोशिश करिए। उसके अ, अलावा जो आपका निष्कर्ष है वो आशावादी होना चाहिए, फ्यूचरिस्टिक होना चाहिए कि आने वाले समय में वो कुछ बदलाव लाने की क्षमता रखता है। उसके अलावा सकारात्मक आपको लिखना होगा। साथ ही साथ जो निष्कर्ष है उसमें कोशिश करें जो भी टॉपिक है उससे संबंधित जो भी समस्या है उसका समाधान लिखने की, यानी जो आपका निष्कर्ष होना चाहिए वो सोल्यूशन पे बेस्ड होना चाहिए या फिर सोल्यूशन ओरिएंटेड होना चाहिए। अब हम शुरू करते हैं दोस्तों अपना पहला सवाल। यहाँ पे पूछा गया है कि Prayagraj का कल्चरल सिग्निफिकेंस क्या रहा है एंशियंट इंडिया में, यानी प्राचीन भारत में Prayagraj के संदर्भ में क्या सांस्कृतिक महत्व हमको मिलता है, इसका वर्णन करना है। तो आपका मुख्य शब्द तो यही हो गया कि वर्णन कीजिए, यहाँ पे हो गया डिस्क्राइब। तो दोस्तों जब आप अपना उत्तर शुरू करें तो इंट्रोडक्शन में आप यहाँ पे इस बात पे हामी भर सकते हैं कि Prayagraj की कल्चरल सिग्निफिकेंस रही है प्राचीन भारत में। भाई आपने ये चीज़ पे हामी भर दिया, आपने इसको एक्नॉलेज कर दिया, तो अपना अब नीचे की जो बॉडी है उसमें आपको इस बारे में लिखना होगा कि कैसे Prayagraj महत्वपूर्ण रहा है प्राचीन भारत में, यानी जो यहाँ पे लिखा उसको नीचे इस जगह पे प्रूव करें। तो इसमें आप अलग-अलग पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे संगम के बारे में बता सकते हैं कि गंगा, यम-, अ, जमुना, सरस्वती यहाँ पे त्रिवेणी पे मिलती हैं, उनका हिंदुओं के लिए बहुत महत्व है, उसको सेक्रेड माना जाता है, पवित्र स्थान माना जाता है। उसके अलावा आप यहाँ मौजूद मॉन्यूमेंट्स की बात कर सकते हैं, आप प्रयाग प्रशस्ति के बारे में बात कर सकते हैं। उसके अलावा आप ये लिख सकते हैं कि पुराने समय में आर्यंस यहाँ पे आके बसे थे, उनका सेटलमेंट था इस क्षेत्र में, तो इसलिए भी ये क्षेत्र महत्वपूर्ण हो जाता है। उसके अलावा ये क्षेत्र जो है ये ऋषियों की भूमि रहा है। यहाँ पे आप कुछ ऋषियों के नाम लिख सकते हैं, जैसे कि भारद्वाज ऋषि, जैसे कि दुर्वासा ऋषि। उसके अलावा इस क्षेत्र का उल्लेख अलग-अलग हमारे माइथोलॉजिकल बुक्स में भी किया जाता है, जैसे हमको इसका उल्लेख मिलता है महाभारत में, हमको इसका उल्लेख मिलता है रामायण में। तो ये भी दर्शाता है कि प्राचीन भारत में कितना महत्व रखता था। उसके अलावा आप किसी फॉरेनर के यहाँ पे, अ, फाइंडिंग को लिख सकते हैं, जैसे कि ह्यून सैंग के बारे में आप बात करेंगे तो उसने अपनी पुस्तक में लिखा था, उसने बताया था कि ये जो स्थान है ये हिंदुओं के लिए बहुत आध्यात्मिक माना जाता है। तो इस प्रकार से अगर आप इस क्वेश्चन को छोटे-छोटे पाँच-छह हिस्सों में तोड़ के इसका आंसर लिखेंगे तो आपका आंसर बेहतर बन पाएगा, उसमें ज़्यादा चीज़ें आ पाएंगी। ऐसे क्वेश्चन में आप एक जगह पे स्टिक करके वहाँ पे विस्तार से ना लिखें, बल्कि छोटे-छोटे छोटे पॉइंट्स लें और उनके बारे में संक्षिप्त में आप बताएं, जिससे कि ज़्यादा एंगल, ज़्यादा डायमेंशन, ज़्यादा आयाम आप अपने उत्तर में कवर कर सकें। अब देखते हैं उत्तर हमने किस प्रकार बनाया है। देखिए, सबसे पहले हमने लिखा है कि भाई हाँ, Prayagraj जो है उसको एक पिलग्रिमेज सेंटर के रूप में बहुत महत्वपूर्ण माना जाता था हिंदुओं के लिए। और फिर सीधा हमने लिखना शुरू कर दिया कि ऐसा क्यों था। सबसे पहले हमने संगम पे बात की है। यहाँ पे तीन नदियों का संगम माना जाता था, गंगा, यमुना और सरस्वती का। ये आके त्रिवेणी पे मिलती थी और इस क्षेत्र को हिंदुओं के लिए विशेष रूप से पवित्र माना जाता था।
फिर आप लिख सकते हैं कि इन ये जो क्षेत्र है इसमें आर्यंस सेटल हुए थे आके, आर्यों की बस्तियां यहाँ पे मिलती हैं, तो इसलिए भी इसका सिग्निफिकेंस है। उसके अलावा ये कई सारे उल्लेख में हमको पाया जाता है, जैसे कि पुराणों में पाया जाता है, रामायण में, महाभारत में इसका उल्लेख हुआ है। यह सब इस स्थान की पवित्रता की पुष्टि करते हैं। उसके अलावा यह स्थान ऋषियों की भी भूमि रहा है। यहाँ पे आप एक दो ऋषियों के नाम लिख सकते हैं, जैसे ऋषि भारद्वाज, जैसे ऋषि दुर्वासा। उन लोगों ने इस क्षेत्र में तपस्या करके इसको जागृत किया था। आज भी वो जो पॉजिटिव एनर्जी है वो इस क्षेत्र में महसूस की जा सकती है। फिर यहाँ पे स्मारक जो भी हैं उसके बारे में आप लिख सकते हैं। आप यहाँ पे प्रयाग प्रशस्ति के बारे में लिख सकते हैं। आप लिख सकते हैं कि समुद्रगुप्त के दरबारी जो मंत्री थे हरिसेना, जो दरबारी कवि भी थे, उन्होंने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी। अब क्योंकि वे समुद्रगुप्त के दरबार में रहते थे, इसीलिए ये तो स्वाभाविक बात है कि इस शिलालेख में समुद्रगुप्त की विक्ट्रीज के बारे में लिखा होगा, उन्होंने जो विजय हासिल की है उसका उल्लेख होगा। और जहाँ पे ये लगी हुई है उस स्तंभ की हम लोग बात करें तो वह अशोक ने छठी शताब्दी में बनवाया था। फिर हम एक फॉरेन टूरिस्ट की बात करते हैं जो चाइना से आया था, जिनका नाम था ह्वेनसांग। 643 ईस्वी पूर्व या फिर बीसी में ह्यूनसांग ने यह अवलोकन किया था कि प्रयाग में मेजॉरिटी जो है हिंदुओं का ही निवास है और यह क्षेत्र उनके लिए अत्यधिक आध्यात्मिक माना जाता है। तो इस प्रकार से आप प्रयाग से संबंधित बातों को छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ के और फिर आप लिखें, जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एंगल्स अपने आंसर में कवर कर पाएँ। इनके अलावा भी आप कोई पॉइंट्स अपनी ओर से ऐड कर सकते हैं और अगर आपके पास इसका आंसर हो तो इसमें से कुछ पॉइंट लेके आप अपने उत्तर में ऐड कर सकते हैं, जिससे कि एक एनरिच्ड आंसर आप बना सकते हैं। फिर दोस्तों हम चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे आयरन मिनरल की इंपॉर्टेंस के बारे में बात की गई है। कहा गया है कि भाई 600 से 300 बीसी के बीच में मानव और मानवता के सामाजिक और आर्थिक विकास में लौह खनिज की क्या भूमिका रही है उसका हमको वर्णन करना है। तो आपका मुख्य शब्द आपको मिल गया, आपको वर्णन करना है यानी कि डिस्क्राइब करना है। तो इसके साथ जुड़े हुए जो जो फैक्टर्स हैं, जिन जिन क्षेत्रों के विकास में लौह खनिज ने मदद की है, उन सब के बारे में आपको लिखना है। कोशिश करें आप यहाँ पे चीज़ें एक दूसरे से कनेक्ट करें तो बेहतर तरीके से आप इसका उत्तर कर पाएंगे। अब इस प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए जो इंट्रोडक्शन है, जो परिचय आपको देना है, वहाँ पे शुरुआत आपको इस बात को एक्नॉलेज करते हुए करनी पड़ेगी कि भाई आयरन की डिस्कवरी ने इंडियन हिस्ट्री में एक ऐतिहासिक छाप छोड़ दी है। इस बात की हामी भरते हुए आपको यहाँ पे शुरू करना होगा। फिर यहाँ पे आपने जो खुद लिख दिया कि भाई इसने एक ऐतिहासिक छाप छोड़ी है, नीचे आपको प्रूव करना होगा कि ऐसा क्यों है, किस प्रकार से आयरन की वजह से उस समय के अलग अलग क्षेत्रों में विकास हुआ, कैसे एक एग्रीकल्चरल इकोनॉमी डेवलप हुई, कैसे जंगलों को काटा गया, कैसे फिर वो मार्केट की तरफ ले गई, कैसे उस मार्केट की तरफ धीरे धीरे और लोग आकर्षित हुए, जैसे कि आर्टिसंस, जैसे कि बुनकर, माफ़ कीजिए, जैसे कि हैंडीक्राफ्ट वाले, हस्तशिल्प वाले। तो किस प्रकार इस मार्केट की तरफ ये लोग आकर्षित होके आए, इसकी वजह से कैसे ट्रेड बढ़ा, कैसे व्यापार बढ़ा, कैसे वाणिज्यिक विकास हुआ, और अल्टीमेटली ये पूरी चीज़ किस प्रकार से आगे हमको Urbanisation या फिर शहरीकरण की तरफ ले गई है। तो इस तरीके से एक फ्लो चार्ट, एक भूमिका हमको बनानी होगी, कैसे इसकी डिस्कवरी से हम लोग यहाँ तक पहुँचे। तो दोस्तों अगर इस उत्तर की शुरुआत करें तो इंट्रोडक्शन में आप ये लिख सकते हैं कि भाई जो आयरन की डिस्कवरी हुई है, लौह खनिज की जो डिस्कवरी हुई है, वो बहुत ज़्यादा मॉन्यूमेंटल रही है, बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट रही है, इंपॉर्टेंट रही है। अब कैसे? देखिए, लौह खनिज की डिस्कवरी के कारण ही मेटल टूल्स डेवलप हो सके। इन मेटल टूल्स की मदद से जो जंगल था वो काटा गया। यहाँ पे हमको लौह कुल्हाड़ी ने मदद की। अगर आयरन की डिस्कवरी ना हुई होती तो ये संभव नहीं था। जैसे जैसे जंगल साफ होते गए, पेड़ कटते चले गए, वैसे वैसे कृषि या फिर एग्रीकल्चर बढ़ता चला गया, उसका विकास होता चला गया, क्योंकि आपको खाली ज़मीन मिल गई। जो पहले जंगल का क्षेत्र हुआ करता था, पेड़ कटने से वो खाली ज़मीन मिल गई, वहाँ पे आपने खेतीबाड़ी शुरू कर दी। अब खेतीबाड़ी में भूमि की जुताई के लिए लौह का हल बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, उसकी वजह से कृषि का विकास हो पाया है। और यह भी संभव ना होता अगर लौह की या आयरन की डिस्कवरी ही ना हुई होती। अब इसकी वजह से जो एग्रीकल्चर है, जो कृषि है, उसकी उत्पादकता में बढ़ोतरी हुई। अब भाई पहले तो सिर्फ हम लोग इतना ही उगाते थे कि हमारा परिवार खा पाए, लेकिन अब जब हमारे पास इतना उत्पादन होने लगा है कि हमारे पास बचने लगा है, तो ये जो सरप्लस है, जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है, इसको क्यों ना बेच दें और कुछ रुपए इसके ऊपर कमा लिए जाएं। तो इस प्रकार से ट्रेड शुरू हुई। अब जैसे जैसे ट्रेड बढ़ने लगी तो ज़रूरत पड़ी एक मार्केट की, जहाँ पे ये सब लोग जाके उपभोक्ताओं को अपना सामान बेच सकें। तो ऐसे डेवलपमेंट हुआ मार्केट का। एक बार मार्केट का डेवलपमेंट हो गया तो और भी जो छोटे-छोटे व्यवसाय हुआ करते थे, उन्होंने भी सोचा क्यों ना इस मार्केट से जुड़ जाएं, हमको आय में बढ़ोतरी मिल सकती है। तो धीरे-धीरे ऐसे छोटे-छोटे आय जो है इस मार्केट से जुड़ते चले गए। एक बार इस मार्केट का विकास हुआ, फिर दूर दराज से लोग यहाँ पे आने लगे और यहाँ से अपनी ज़रूरत की चीज़ खरीद के वापस ले जाने लगे। इस प्रकार पूरे व्यापार का और पूरे कॉमर्स का यहाँ पे विकास हुआ, वाणिज्यिक विकास हुआ, जिसके चलते धीरे-धीरे लोग जो है वो गांव से शहरों की तरफ जाने लगे, क्योंकि शहरों में अवसर ज़्यादा थे। अगर आप कुछ भी व्यवसाय करते हैं तो उसकी बिक्री के ज़्यादा चांसेस हैं इन मार्केट्स में। ये मार्केट स्थापित हुए हैं शहरों के आसपास। तो धीरे-धीरे जब लोग शहरों की तरफ जाने लगे तो एक Urbanisation का दौर हमको देखने को मिलने लगा, यानी शहरीकरण लौह खनिज की खोज का एक महत्वपूर्ण परिणाम साबित हुआ। इसको हम लोग सेकंड Urbanisation भी कहते हैं। और जब Urbanisation आने लगता है तो तेज़ी से सभी चीज़ों का विकास होने लगता है। तो यानी कि जो भी इंडो गैंगेटिक रीजन में क्षेत्र थे उनका विकास बहुत तेज़ी से होने लगा, क्योंकि वहाँ पे अल्टीमेटली आयरन की डिस्कवरी हो गई थी। तो आप इस प्रकार से सभी चीज़ों को कनेक्ट करके अपना उत्तर बना सकते हैं। अब दोस्तों देखते हैं हमने यहाँ पे किस तरीके से अपना उत्तर लिखा है। सबसे पहले हमने लिखा है कि जो लौह, लौह खनिज की खोज थी वह प्राचीन भारत में एक ऐतिहासिक खोज साबित हुई। अब वो कैसे हुई इसका हम नीचे जिक्र करने वाले हैं, इसका ही हम वर्णन करेंगे। सबसे पहले तो जंगल काट दिए गए, जंगल काट दिए गए तो कृषि का विकास हो सका और इन दोनों के लिए ज़रूरी थी औजारों की उपलब्धता। तो वो जो औजारों की उपलब्धता है वह सुनिश्चित कराई गई लोहे के द्वारा। वन काटने के लिए कुल्हाड़ी का उपयोग किया जाने लगा, जो तभी संभव हो पाया जब लोहे की खोज हुई। उसके अलावा कृषि का विकास के लिए लोहे के हल का इस्तेमाल किया जाने लगा, तो वह हल भी तभी संभव हो पाया जब लोहे का स्वयं का विकास हुआ। अगर लोहे की खोज ही ना हुई होती तो इतनी जल्दी ये चेंजेस नहीं देखने को मिलते हमको। फिर यहाँ पे हमने जो औजार हैं उनके बारे में लिखा है। हथौड़ों का इस्तेमाल होने लगा, कट्टर का इस्तेमाल होने लगा। उसके अलावा धातु के हल और भी अन्य प्रकार के जो औजार हैं उनका इस्तेमाल होने लगा खेती में, जिससे कृषि का विकास होने लगा, एग्रीकल्चर ग्रोथ होने लगी। अब लौह हल की बात करें तो उसने भूमि की जुताई में अहम भूमिका निभाई है। कुल्हाड़ियों ने जंगल को साफ करने में हमारी मदद की, जिसकी वजह से जो उपजाऊ मैदान थे वो सामने आ सके और उसमें हम लोग एग्रीकल्चर कर सके। इसी वजह से कृषि के उत्पादन में वृद्धि हुई। धीरे ही धीरे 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 जब आपके पास सरप्लस बचने लगेगा, आपके परिवार का पेट भरने के बाद भी आपके पास जब एक्स्ट्रा माल बचेगा तो हम लोग कोशिश करेंगे क्यों ना उसका व्यापार करके कुछ पैसे कमा लिए जाएं। और इस तरीके से व्यापार की शुरुआत हुई। फिर धीरे धीरे हमने सोचा क्यों ना कोई ऐसी जगह हो जहाँ पे जो भी व्यक्तियों को हमारे द्वारा सप्लाई किया जा रहा माल चाहिए हो वह वहाँ पे इकट्ठे हो जाएं और हमसे माल ले सकें। तो ऐसे करके बाजार विकसित होना शुरू हुए। एक बार बाजार विकसित हुए तो और भी जो छोटे-छोटे उद्योग थे, जो कला और शिल्प संबंधी कार्य करते थे लोग, वो लोग भी बाजार की ओर आकर्षित हुए और अलग-अलग व्यावसायिक गतिविधियों में वे संलग्न होने लगे। कला और वाणिज्यिक विकास के कारण आर्थिक विकास होने लगा, जिसकी वजह से ग्रामीण इलाकों से लोग शहरी इलाकों की तरफ बढ़ने लगे और इसी के चलते शहरीकरण की एक नई लहर का आरंभ हुआ। ये जो शहरीकरण है इसको द्वितीय शहरीकरण कहा जाता है।
धीरे धीरे इंडो गैंगेटिक जो प्लेन है उसके आसपास के क्षेत्रों का विकास होना शुरू हुआ और यह जो लहर थी यह संपूर्ण महाद्वीप में फैल गई। तो आप देख पा रहे होंगे किस तरीके से आयरन ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। और फिर फाइनली आप कंक्लूजन इस बात को लिखते हुए करेंगे कि इसी प्रकार से लोहे ने प्राचीन भारत के संपूर्ण सामाजिक आर्थिक ताने बाने के विकास में एक प्रमुख भूमिका निभाई है। फिर दोस्तों हम चलते हैं अपने तीसरे सवाल की तरफ। यहाँ पे औद्योगिक क्रांति के बारे में सवाल पूछा गया है। क्वेश्चन कह रहा है कि जो ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हुई थी, भारत के आर्थिक जीवन पे उसके क्या प्रभाव पड़े थे, इसके आपको इंपैक्ट्स को यहाँ पे लिखना होगा। प्रश्न कह रहा है कि आलोचनात्मक परीक्षण करिए, यानी क्रिटिकली आपको एग्जामिन करना है। जब क्रिटिकली एग्जामिन की बात आए तो उसके द्वारा किए गए अगर कुछ पॉजिटिव इंपैक्ट हैं तो उनको भी लिखिए, और कुछ नेगेटिव इंपैक्ट है तो उनको भी यहाँ पे मेंशन कीजिए। देखिए ज़्यादातर तो नेगेटिव ही इंपैक्ट होंगे, लेकिन आपको यहाँ थोड़े से पॉजिटिव भी लिखने होंगे। जैसे अंग्रेज़ों की वजह से जब स्पेशली औद्योगिक क्रांति का दौर चल निकला तो भारत में बुनियादी ढांचे का विकास होने लगा, इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास होने लगा, क्योंकि अंग्रेज़ों को अपना माल इधर से उधर पहुंचाने के लिए तेज़ तरीके चाहिए थे, क्विक मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन चाहिए थे। इसीलिए रेलवे का विकास हुआ, स्टीम शिप्स का विकास हुआ, उसके अलावा टेलीग्राफ का विकास हुआ। तो ये जो सब चीज़ें हैं आज भी हम लोग इन पे बहुत हद तक निर्भर हैं। तो ये हम लोग एक पॉजिटिव इम्पैक्ट के तौर पे यहाँ मेंशन कर सकते हैं। फिर नेगेटिव इम्पैक्ट में तो बहुत सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आप यहाँ पे लिख सकते हैं भारत से जो बाहर जाने वाला एक्सपोर्ट है तो उसको सीमित कर दिया गया। अब जो भारत था वो सिर्फ कच्चा माल या फिर रॉ मटेरियल ही बाहर भेजा करता था, क्योंकि ये रॉ मटेरियल जाके औद्योगिक क्रांति के दौरान इंग्लैंड में एक फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाता था। वो फिनिश्ड प्रोडक्ट जो है भारत में ही आके बिकता था, यानी भारत ही उसका सप्लायर हो गया था कच्चे माल का, और भारत ही उसका मार्केट बन गया था फिनिश्ड प्रोडक्ट का। तो भारत को एक पक्के माल या फिर फिनिश्ड प्रोडक्ट का आयातक बना दिया गया था पूरी तरीके से। और जो भारत से निर्यात हैं, पहले वस्त्र के निर्यात हुआ करते थे भारत से, वो बहुत कम हो गए थे। और अब कहा जाता था कि सिर्फ आप रॉ मटेरियल सप्लाई करेंगे, क्योंकि हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए आपका रॉ मटेरियल ही था, आपके पक्के माल या फिनिश प्रोडक्ट का हमको कुछ नहीं करना। पक्का माल जो है वो इंग्लैंड में बनता था और वो भारत में आके एक्सपोर्ट होता था। अब वो जब भारत में एक्सपोर्ट होता था तो धीरे-धीरे करके जो हमारे यहाँ लोकल माल बनता था उसको वो टक्कर देने लगा, और कुछ ही समय में देखते-देखते इसको उसने पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया, क्योंकि जो बाहर से आने वाला प्रोडक्ट था वो सस्ता था, हमारे जो लोकल प्रोडक्ट बनता था वो महंगा था। ये प्रोडक्ट सस्ता इसीलिए भी था क्योंकि इस पर किसी भी प्रकार की ड्यूटी नहीं लगती थी, सीमा कर नहीं लगते थे।
उसके अलावा जब ये औद्योगिक क्रांति हुई तो इसके परिणाम स्वरूप भारत में कुछ क्षेत्र डेवलप होना शुरू हुए, जैसे कि बॉम्बे, जैसे कि कैलकटा। इन क्षेत्रों में भी कुछ हद तक औद्योगिकरण होना शुरू हुआ इसकी वजह से, लेकिन कुछ बुरे परिणाम देखने को मिलते हैं। ज़्यादातर लोग यहाँ पे रोज़गार के भरोसे आ गए, इसकी वजह से ये जो एरियाज़ हैं ये ओवर क्राउड हो गए, इसमें बहुत अधिक जनसंख्या हो गई। उसके अलावा हेल्थ का कोई ध्यान रखा नहीं जाता था, ना हाइजीन का ना सैनिटेशन का, तो बीमारियाँ भी इस क्षेत्रों में ज़्यादा होती थी। उसके अलावा बाल श्रम भी यहाँ पे बहुत हद तक प्रेवलेंट था, छोटे बच्चों से काम कराया जाता था और जो काम भी कराया जाता था उसकी भी जो कंडीशंस हुआ करती थी वो बहुत भयावह हुआ करती थी। तो ये अलग ही समस्या एक उत्पन्न हो रही थी ऐसे कुछ शहरों में जहाँ पे औद्योगिक क्रांति के कुछ प्रभाव पड़े थे। फिर जो सप्लाई चेन हुआ करती थी ब्रिटिश ने वो पूरी समाप्त कर दी, जितने भी बिचौलिए हुआ करते थे उनको समाप्त कर दिया और सीधे बुनकरों से बात की। उनको कहा कि जितना हम बताएंगे आपको उतना चीज़ बनानी है और जिस मात्रा में हम बताएंगे उसी मात्रा में बनानी है। ये शुरुआत की बात है जब ब्रिटिश यहाँ से सामान खरीद कर यूरोप में सामान महंगा बेचा करते थे। फिर धीरे धीरे औद्योगिक क्रांति के चलते मैनचेस्टर में ही टेक्सटाइल मिल्स आने लगी, यानी कपड़े की मिल एस्टैब्लिश होने लगी। फिर तो ब्रिटिश ने इनसे सामान लेना बंद कर दिया, उसी में सामान बनता था, पक्का प्रोडक्ट बनता था। और यहाँ जो हमने पूरी साइकिल डिस्कस की उस तरीके से भारत में उसका आयात होता था, इंपोर्ट होता था, और जो लोकल बुनकर्स थे उनका बिल्कुल प्रोडक्ट ही समाप्त कर दिया गया, उनका व्यवसाय पूरा नष्ट कर दिया गया। अगर किसी इंडियन ने, किसी भारतीय व्यक्ति ने कोई इंडस्ट्री खोलने का सोचा है तो उसको पहले तो ब्रिटिश की कड़ी नीतियों का सामना करना पड़ता था। ऐसी पॉलिसीज़ होती नहीं थी जो इसकी बढ़ोतरी में मदद करे, इसकी वृद्धि में मदद करे, क्योंकि अंग्रेज चाहते थे उनका एकाधिकार हो, कोई भी इंडियन इस प्रकार की कोई इंडस्ट्री एस्टैब्लिश ना कर पाए जिससे उनका आर्थिक विकास हो पाए। तो ब्रिटिश चाहते थे उनका एकाधिकार हो, इसीलिए वो उनको पनपने नहीं देते थे, उनको बढ़ने नहीं देते थे, उनको अलग-अलग तरीके से डिस्क्रिमिनेट किया जाता था, उनके साथ भेदभाव किया जाता था। अगर वो प्रोडक्ट बना भी लेते थे इतने सबके चलते, तो भी उस प्रोडक्ट का उनको व्यापार नहीं करने दिया जाता था, उनको बाहर एक्सपोर्ट नहीं करने दिया जाता था। और भारत में तो भाई ब्रिटिश से मैनचेस्टर के जो कपड़े की मिल है उनसे सस्ते प्रोडक्ट वैसे भी आ रहे थे, तो ये भारत में अपना प्रोडक्ट बेच नहीं पाते थे, क्योंकि औद्योगिक क्रांति के चलते वहाँ पे मशीनीकरण हो चुका था, मशीन से सामान बनने लगा था। तो ऑब्वियसली अगर कोई मशीन से सामान बनेगा तो एक दिन में दस उसके पीस बन पाएंगे, वहीं पे अगर कोई व्यक्ति बनाएंगे तो एक दिन में मुश्किल से एक पीस वो बना पाएगा, क्योंकि एफिशिएंसी बढ़ गई थी, प्रोडक्टिविटी बढ़ गई थी, इस वजह से सामान इन्होंने सस्ता कर दिया था। और सस्ते सामान के आगे भारत का महंगा सामान टिक नहीं पाता था, तो भाई इन इंडस्ट्रियलिस्ट का डोमेस्टिक मार्केट भी चला जाता था और बाहर इनको एक्सपोर्ट करने की अनुमति थी नहीं। तो इस तरीके से अंग्रेज़ों ने भारत का बहुत आर्थिक शोषण किया है इस औद्योगिक क्रांति के दौर में। इन सब चीज़ों को आपको अपने उत्तर में मेंशन करना पड़ेगा। तो शुरुआत में तो आप ये लिख सकते हैं कि भाई जो Industrial Revolution आया है ब्रिटेन में, उसके भारत की अर्थव्यवस्था पे भी काफ़ी प्रभाव पड़े हैं। फिर उदाहरण देने हैं आपको अलग-अलग, जैसे हमने कनेक्ट करके बताया, इस प्रकार से कनेक्ट करिए कि भाई किस तरीके से अलग-अलग तरीके के प्रभाव पड़े हैं औद्योगिक क्रांति के भारत पर। यहाँ पे आपको सकारात्मक प्रभाव भी लिखने हैं और नकारात्मक प्रभाव भी लिखने हैं, क्योंकि सवाल में आपसे कहा गया है कि आपको आलोचनात्मक परीक्षण करना है। और अंत में आप ये लिखिए कि भाई इसके कितने भी पॉजिटिव प्रभाव हुए हों, लेकिन जो इसने उस समय भारत की अर्थव्यवस्था की कमर तोड़ी, जो इसने उस समय लोगों का शोषण किया आर्थिक और सामाजिक तौर पे, उसके आगे ये पॉजिटिव इम्पैक्ट बहुत हल्के लगते हैं। अब देखिए दोस्तों, हम लोग समझते हैं कैसे हमने इसका उत्तर लिखा है। सबसे पहले हमने लिखा है कि भाई ब्रिटिश में, आ, ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति जो शुरू हुई थी उसकी भारत की अर्थव्यवस्था पर भी भारी प्रभाव पड़े थे। भारत के वस्त्र निर्यात में कमी आई थी, क्योंकि जो अंग्रेज थे वो यहाँ पर एकाधिकार स्थापित करना चाहते थे, तो उन्होंने भारत के व्यापार पर कब्जा कर लिया। जैसे जैसे कॉलोनियल पावर्स का एक्सपेंशन हुआ, औपनिवेशीकरण का एक्सपेंशन हुआ, वैसे वैसे बॉम्बे और कलकत्ता जैसे कुछ शहरों का विकास होने लगा। लेकिन समस्या यहाँ पे ये थी कि जो वर्किंग कंडीशन थी वो बहुत ख़राब थी। बच्चों से काम कराया जाता था, लोगों को चौदह-चौदह घंटे तक काम कराया जाता था, छुट्टी नहीं दी जाती थी, ना उनको कोई अच्छी सैलरी दी जाती थी, कुछ वेतन था नहीं, तो वर्किंग कंडीशन बहुत ख़राब थी। फिर उसके बाद जो भारत में एग्जिस्ट कर रही थी सप्लाई चेन्स, जिसके तहत पूरा मार्केट तक प्रोडक्ट पहुंचता था, भाई बुनकर प्रोडक्ट को बनाया करता था, फिर बीच में बिचौलिए हुआ करते थे जो कि इस प्रोडक्ट को लेके मार्केट तक जाते थे, कुछ अपना कमीशन काटते थे और बाकी किसान बुनकरों के पास जाता था। लेकिन ब्रिटिश ने कहा ये जो सप्लाई चेन है हमको ये चाहिए नहीं। उन्होंने सीधा कांटेक्ट किया बुनकर को और बोला जितना हम बनाएं, जितना हम बताएंगे उस डिमांड के अकॉर्डिंग आपको सामान बनाना होगा, हम आपको पैसे देंगे। हालांकि पैसे तो बड़े गिने चुने मिलते थे, लेकिन ये सामान जब इनके पास आता था तो ये यूरोप में जाके इसको बहुत महंगा बेचते थे। दस रुपये का सामान करीब सौ रुपये में बेचा करते थे। उदाहरण के तौर पे आप ये समझ सकते हैं। तो देखिए कितना वो अपने तौर पे अपने एंड पे मार्जिन बचाते थे, और जो हमारा बुनकर है जो ये सामान बना रहा है उसको कुछ लिमिटेड ही पैसा मिलता था। वो भी अंग्रेज़ों की इच्छा होती थी, देना होता तो देते थे, नहीं होता तो वह उसका आर्थिक शोषण करके उससे प्रोडक्ट ले लिया करते थे। वही चीज़ हमने यहाँ पे लिखी है। सीधे उन्होंने बुनकरों से संपर्क स्थापित किया। उन्होंने कहा कि भाई हम आपके खरीदार बनेंगे, लेकिन आपको और किसी को अपना माल बेचने की अनुमति नहीं है।
लेकिन जैसे जैसे कपड़े की मांग बढ़ती चली गई वैसे वैसे बुनकरों को और कर्ज दिया जाने लगा कि हम आपको पैसा दे रहे हैं, इसको आप धीरे धीरे लौटाते रहना, लेकिन हमको डिमांड को मीट करना है। ज़्यादा आप कपड़े बनाइए, ज़्यादा लोग आप अपने पास रखिए, पर हमारी जो डिमांड है, हमारी जो मांग है, उसकी पूर्ति करिए। पर इतने दबाव में उत्पादन बढ़ नहीं पाया और इसी कारणवश आमतौर पर जो अंग्रेज़ी एजेंट हुआ करते थे, उनकी बुनकरों के साथ झड़प होने लगती थी, फिर वह उनका आर्थिक शोषण किया करते थे। और फिर यहाँ से एक दूसरा दौर शुरू होता है जब मैनचेस्टर में कपड़े की मिलों का विकास होने लगा। तब तो स्थिति और ख़राब हो गई। जो भारतीय बुनकर थे, जिनकी आजीविका इसी के ऊपर निर्भर करती थी, उनकी आजीविका को नष्ट कर दिया गया। हालाँकि कुछ इंडियंस ने भी कोशिश की कि हम उद्योग में निवेश करें, पर अंग्रेज़ की इस प्रकार की नीतियाँ रहीं कि वह उसका शिकार हो गए। उनको बढ़ने नहीं दिया गया, उनको पनपने नहीं दिया गया। अगर आप जैसे तैसे करके एक कोई प्रोडक्ट बना भी लेते थे तो भी उसको व्यापार करने का, उसको एक्सपोर्ट करने की आपको अनुमति ही नहीं दी जाती थी। तो अल्टीमेटली भारत सिर्फ कच्चे माल के व्यापार तक ही सीमित रह गया। फिर जो हमने मिलों की बात की, उसमें बहुत खराब वर्किंग कंडीशन हुआ करती थी। धीरे धीरे जो अर्बन सिटीज़ हैं, जैसे बॉम्बे और कलकत्ता का विकास हुआ, वो ओवरक्राउड होने लगी, कंजेस्ट होने लगी। वहाँ जो बच्चे काम किया करते थे उनसे ज़बरदस्ती की जाती थी। छः साल के बच्चे से चौदह चौदह घंटे काम कराया जाता था। जो किसान थे उनको कहा जाता था कि आप जो है खाद्य फसल ना उगाएं, आप कैश क्रॉप उगाएं, वाणिज्यिक फसल उगाएं, जिससे कि हम ये बेच सके और पैसा कमा सके। लेकिन भाई अगर वो खाद्य फसल नहीं उगाएंगे तो खाना कहाँ से आएगा? तो इसके चलते क्या हुआ, फूड क्रॉप्स की, खाद्य फसलों की कमी हो गई और आने वाले समय में हमको भारत में कई सारे अकाल का सामना करना पड़ा। तो ये तो आपने इसके नकारात्मक प्रभाव लिखे, कुछ सकारात्मक प्रभाव भी पड़े इसके, जैसे कि आ, रेल का निर्माण, सड़क का निर्माण, टेलीग्राफ लाइनों का निर्माण, इन सब का निर्माण होने लगा, बुनियादी ढांचे का विकास होने लगा। लेकिन अगर इतने सारे नकारात्मक परिणामों को आप, आ, परिणामों को आप देखेंगे तो सकारात्मक परिणाम जो है क्षीण मात्र नजर आते हैं। तो इस प्रकार से कंक्लूड करके आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। फिर दोस्तों हम कुछ तथ्य और समझते हैं यहाँ पे। अगर आपके इस प्रकार का सवाल आ जाता है कि औद्योगिक क्रांति के क्या-क्या कारण रहे, तो आप इस तरीके से उसका उत्तर लिख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमने ये जो कारण है इनको तीन, अ, क्षेत्रों में विभाजित कर लिया है। एक तो जियोपॉलिटिकल या फिर भू राजनीतिक, उसके अलावा एक हो गया आर्थिक और एक हो गया वैज्ञानिक नवाचार, यानी जो नए-नए इन्वेंशन सामने आने लगे। सबसे पहले हम लोग जियोपॉलिटिक्स की बात करते हैं। सबसे पहले पॉइंट इसमें दोस्तों हम देखते हैं उपनिवेशवाद ने किस प्रकार, अ, Industrial Revolution या फिर औद्योगिक क्रांति में मदद की है।
तो किसी भी चीज़ को आगे बढ़ने के लिए एक तो हमको चाहिए होता है रॉ मटेरियल या फिर कच्चा माल, और दूसरा हमको चाहिए होता है एक मार्केट। भाई ब्रिटिश ने ऑलरेडी काफ़ी सारी कॉलोनी अपनी बना रखी थी, तो उसके चलते वही कॉलोनी रॉ मटेरियल सप्लाई कर दिया करती थी और वही कॉलोनी उसके मार्केट की तरह भी एक्ट कर दिया करती थी। तो भाई जब आपके पास मार्केट भी है और कच्चे माल का स्रोत भी है तो आप आराम से अपनी उत्पादकता बढ़ा सकते हैं, अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं। उसके बाद जो यूरोप है वो उस समय वर्ल्ड की सुपर पावर के तौर पे इमर्ज कर रहा था और अंग्रेज चाहते थे जितने भी उनके प्रतिद्वंदी हैं उनको हरा के वो इस चीज़ में अपना एकाधिकार स्थापित कर लें। तो उनकी इस सोच की वजह से वे औद्योगिक क्रांति चाहते थे। वे चाहते थे कुछ ऐसा आए जिससे हम बाकी लोगों को पछाड़ के आगे निकल सकें। और क्योंकि यूरोप उस समय एक सुपर पावर था, इसलिए उसके एंड पे ये चीज़ ज़्यादा मुश्किल भी नहीं थी। फिर उसके बाद नाइन, अ, 1453 की हम बात करते हैं, जब तुर्कों ने कॉन्स्टेंटिनोपल को हासिल कर लिया था, उस पर जीत हासिल कर ली थी। तो ऐसे में अगर यहाँ से होके सिल्क रूट के थ्रू कोई सामान यहाँ जाता था, यानी जो रेशम मार्ग हुआ करते थे पारंपरिक ट्रेडिशनल, यूरोप से अगर कोई सामान एशिया की तरफ जाना होता था तो उसको यहाँ से निकलना पड़ता था। तो इस क्षेत्र में तुर्कों का राज था। वो कहते थे या तो इस्लाम को अपनाओ या फिर मृत्यु हम तुमको देते हैं। तो आपके पास चॉइस है, इस्लाम को अपना लीजिए या फिर हम आपको मार देंगे। तो अब ऐसे में एक अलग रास्ता ढूंढना तो ज़रूरी था। तो इसीलिए यहाँ से अंग्रेज़ निकल लिए, यूरोपियंस निकल लिए एक नया रास्ता ढूँढने, और फिर उनको मिला एक नया रास्ता जिसके ज़रिए वे भारत तक पहुँच पाए और वे और एशिया के क्षेत्रों तक पहुँच पाए। इसी के साथ वहाँ पे एक पुनर्जागरण का काल शुरू हुआ, जिसने भी एक मार्ग सशक्त किया औद्योगिक क्रांति के लिए। फिर उसके बाद कुछ आर्थिक कारण भी रहे, जैसे कि पूंजीवाद का उदय हुआ। इसमें ये विचारधारा रखी गई कि भाई हमको चाहिए सिर्फ प्रॉफिट और किसी भी कॉस्ट पे, किसी भी कीमत पे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कितने लोगों को इस विकास के तहत हानि पहुँचे, हमको बस प्रॉफिट चाहिए। तो यानी कि ये जो लाभ की मानसिकता थी उसने अनुसंधान को, उसने विकास के ऊपर खर्च को प्रोत्साहित किया। फिर उस समय वर्ल्ड ट्रेड बढ़ रहा था, विश्व में व्यापार बढ़ रहा था, तो इसकी वजह से जो डिमांड है उसमें भी इजाफा हो रहा था। अब इस डिमांड को मीट करने के लिए हमको कम से कम सप्लाई चाहिए इतनी कि हम अच्छा पैसा बना सकें। तो ये सप्लाई आदमियाँ, व्यक्तियों द्वारा काम करके तो आ नहीं सकती, तो हमको कहीं ना कहीं प्रौद्योगिकी की मदद लेनी पड़ेगी। फिर कॉलोनीज को इतना भयंकर तरीके से लूटा गया था कि पैसे की तो कोई कमी थी नहीं यूरोप में। तो भाई अगर प्रौद्योगिकी की तरफ आपको जाना पड़ेगा, अगर कोई आपको औद्योगिक क्रांति करनी है तो उसके लिए पैसा तो लगेगा। तो पैसा हमारे पास है नहीं, क्यों पैसा हमारे पास कम था नहीं, क्योंकि हमने अपनी कॉलोनीज को बुरी तरह लूटा था।
तो जो औद्योगिक विकास में व्यय था, उसको ढोने की क्षमता ऑलरेडी यूरोप के पास मौजूद थी। फिर हमने बात की कि किस प्रकार से आपस में ही राइवलरीज थी और वो चाहते थे कि एक दूसरे को दबा के कैसे किसी एक को आगे निकाला जाए। तो इसके चलते एक कंपटीशन की लहर चल रही थी, जिससे औद्योगिक क्रांति को और पुश मिला। फिर सबसे ज़रूरी है नवाचार। अब यहाँ पे कई सारे साइंटिफिक इनोवेशंस हुए जिनके चलते एक अनुकूल वातावरण तैयार कर दिया गया था औद्योगिक क्रांति के लिए। जैसे कि राइट और हरग्रीस द्वारा चरखे की खोज की गई थी, जो एक इंपॉर्टेंट नवाचार, एक इंपॉर्टेंट इनोवेशन के रूप में उभर के हमारे सामने आता है। फिर न्यू कॉमन और जेम्स वॉट ने भाप इंजन की खोज की, जो फिर औद्योगिक क्रांति को बढ़ाने में अहम भूमिका निभाता है। तो इस प्रकार कुछ इनोवेशंस हुए जिसके चलते प्रौद्योगिकी को पुश मिला, जिसने औद्योगिक क्रांति को पुश करा। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं दोस्तों जिनके बारे में आप अपने उत्तर में उल्लेख कर सकते हैं। फिर हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे मलिन बस्तियों के बारे में हमसे पूछा गया है। कहा गया है कि अगर मलिन बस्तियों में हमको मूलभूत नागरिक सुविधाएँ उपलब्ध करानी है तो उसमें नगर नियोजन की क्या भूमिका होती है। अगर हम लोग अर्बन प्लानिंग करेंगे तो वो किस तरीके से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा मलिन बस्तियों में मूलभूत नागरिक सेवाएँ उपलब्ध कराने में। इस चीज़ पे आपको टिप्पणी लिखनी है, यानी शॉर्ट नोट टाइप का क्वेश्चन है, कोई इसमें खास कीवर्ड है नहीं। शुरुआत आपको करनी पड़ेगी ये दिखाते हुए कि भारत में जो Slums हैं, जो मलिन बस्तियां हैं, उनकी स्थिति दयनीय है। तो इसके लिए आप अलग-अलग फिगर्स, फैक्ट्स की भी आ, मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि आप सेंसस के फिगर्स को यहाँ पे लिख सकते हैं कि सेंसस के अनुसार मलिन बस्तियाँ आखिर होती क्या हैं। फिर आप बताएँ कि क्या-क्या फैक्टर्स, क्या-क्या कारण हैं जिसकी वजह से Slums की ग्रोथ होती है, और फिर आप लिखें क्या-क्या समस्याएँ इनको फेस करनी पड़ती हैं। अब क्योंकि आपने समस्याओं को पहचान लिया है तो इन समस्याओं के समाधान हेतु शहरी नियोजन कितना इंपॉर्टेंट है और सरकार इसके लिए क्या कर रही है, इसके बारे में आप यहाँ उल्लेख करें। तो दोस्तों देखते हैं हमने उत्तर किस प्रकार बनाया है। सबसे पहले तो हमने उसको डिफाइन किया है, उसको बताया है कि क्या होता है Slums. तो जनगणना 2011 के अनुसार मलिन बस्तियां क्या होती हैं, ये ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे लोग रहते तो हैं लेकिन वो रहने के लिए उपयुक्त नहीं है, वो हानिकारक है। और वो किस वजह से है, देखिए सबसे पहले इन क्षेत्रों में ओवरक्राउडिंग होती है, इनमें सैनिटेशन की फैसिलिटी अच्छी नहीं होती, इनमें कोई भी स्वास्थ्य संबंधी बुनियादी ढांचा नहीं होता, उसका अभाव होता है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव होता है, मेडिकल फैसिलिटीज़ का अभाव होता है। उसके अलावा इस क्षेत्र में बीमारियां बहुत ज़्यादा पनपती हैं क्योंकि इस क्षेत्र में सैनिटेशन फैसिलिटी का अभाव है।
कचरा यहाँ पड़ा रहता है, वो कलेक्ट नहीं होता, उसका डिस्पोजल नहीं होता, जिसकी वजह से भी बीमारियाँ बढ़ती हैं। तो इस वजह से ये जो क्षेत्र है ये रहने के लिए ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी लोग यहाँ पे रहते हैं क्योंकि गरीबी उनको ऐसा करने पे मजबूर करती है। हालांकि इतनी सब बात करने के बाद भी एक बात तो हम मानते हैं, वो तो इनेविटेबल है कि भाई जहाँ जहाँ Urbanisation बढ़ेगा, शहरीकरण बढ़ेगा, वहाँ वहाँ मलिन बस्तियाँ भी अपने आप बढ़ेंगी। ऐसी मलिन बस्तियाँ शहरीकरण का एक अपरिहार्य हिस्सा बन चुकी हैं। अब हम सोचते हैं तो ये हमारे दिमाग में आता है कि भाई लोग क्यों मजबूर होते हैं इन स्लम्स में रहने के लिए। तो इसके पीछे कई सारे कारण हैं। सबसे पहले किफ़ायती दरों पर हाउसिंग उपलब्ध नहीं है, तो लोग झोपड़पट्टियों में रहने लगते हैं, वो भी शहरों के किनारे। उसके अलावा शहर में गरीबों के लिए औपचारिक वित्तीय संसाधनों की भी कमी है, जिसके तहत उनको लोन जैसी कोई सुविधा उपलब्ध हो नहीं पाती कि वो अच्छा घर बना के रह सके, तो उनके पास एक यही उपाय बचता है कि वो स्लम्स में रहें। उसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों की तरफ जो है प्रवास बढ़ता चला जा रहा है, माइग्रेशन बढ़ रहा है। तो शहर की अगर कैपेसिटी है 200 लोगों को रखने की, उसमें बाहर से अगर 100 लोग एक्स्ट्रा आ गए तो शहर में वो कैसे एडजस्ट हो पाएंगे। तो भाई गांव तो खाली होते जा रहे हैं, पिछड़ते जा रहे हैं और शहरों के ऊपर बोझ बढ़ता चला जा रहा है। सोल्यूशन के तौर पे आप यहाँ पे कह सकते थे कि गांवों को क्यों ना हम लोग स्मार्ट सिटी की तर्ज पे डेवलप करें, जिससे कि इस माइग्रेशन को रोका जा सके या इसको पलटा जा सके, लोग अर्बन एरिया से गांव की तरफ रहने के लिए आएँ। वो तो हालांकि आप सोल्यूशन में बात करेंगे, अभी हम यहाँ बात कर रहे हैं प्रॉब्लम्स की। तो उसके अलावा शहरों में जो नियोजन नियम है वो बहुत कठोर हैं, बहुत पुराने हैं, इसको अपडेट नहीं किया गया, तो उसके चलते आसानी से कोई घर उपलब्ध हो नहीं पाता इन गरीबों को। जो सरकार का ओवरऑल प्लानिंग प्रोसेस है, जो योजना निर्माण संबंधी प्रक्रिया है, उसमें सरकार मलिन बस्तियों में रहने वाले लोगों को अभी तक शामिल नहीं कर पाई है पूरी तरह। उसके अलावा औद्योगिकरण और नगरीयकरण की जो प्रक्रिया है वह मलिन बस्तियों के विकास का कारण बन रही हैं, क्योंकि इस क्षेत्र में इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा है, औद्योगिकरण बढ़ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे अच्छे मार्केट डेवलप हो रहे हैं, Urbanisation बढ़ता जा रहा है। तो ये बात तो तय है कि जो व्यक्ति गरीब है और बाहर से यहाँ पे नौकरी तलाशने आएगा वो यहाँ की हाउसिंग तो अफोर्ड कर नहीं पाएगा, क्योंकि इतनी महंगी हाउसिंग के लायक उसके पास वेतन आ नहीं रहा होगा, तो वो झुग्गी झोपड़ियाँ बना के ही अपना जीवन यहाँ पे काटेगा। इस वजह से भी इन क्षेत्रों में स्लम्स या फिर मलिन बस्तियाँ बढ़ती जा रही हैं। अब इसी चीज़ को प्रूव करने के लिए हमने कुछ फिगर्स यहाँ लिखे हैं। 2011 की जनगणना हमने ली है, उसके अनुसार 58% मलिन बस्तियां ऐसी हैं जहां पे कोई जल निकासी की व्यवस्था नहीं है। तो जब तेज़ बारिश होती है इनमें पानी भर जाता है। आमतौर पर ये एरिया जो है वो कई दिनों तक पानी में डूबा रहता है, जिसकी वजह से यहाँ अलग-अलग बीमारियां फैलती हैं।
तो ये सबसे बड़ी समस्या है। उसके अलावा तैंतालीस परसेंट लोगों को पेयजल लेने के लिए या अपनी बेसिक सुविधा के लिए जल लेने बस्ती से बाहर कहीं जाना पड़ता है। तो आप सोचिए, संसाधन के तौर पे तो हम बात ही नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ की तो जल की उपलब्धता भी बहुत कम है। उसके अलावा चौंतीस प्रतिशत लोगों के परिसर के भीतर कोई शौचालय नहीं है। उन्नीस परसेंट लोग आज भी खुले में शौच जाते हैं। यह भी बीमारियों का कारण बनता है। उसके अलावा कुछ और भी समस्याएँ हैं जो इससे जुड़ी हुई हैं। वह है अत्यधिक भीड़भाड़, सफाई और स्वास्थ्य की सार्वजनिक सेवाओं का अभाव होना, उनसे वंचित रहना, अनैतिक अपराध बढ़ते जा रहे हैं, महिलाओं और बच्चों के साथ हिंसा इन मलिन बस्तियों में बहुत आम प्रक्रिया है, बहुत आम फैक्टर है। अब ये जो सारी समस्याएँ हमने बताई हैं, इनका बहुत आसानी से और बहुत प्रभावी ढंग से प्रबंधन किया जा सकता है यदि योजना निर्माण की प्रक्रिया में इस चीज़ पर फोकस किया जाए कि मलिन बस्तियों में बुनियादी सुविधाओं का विकास हो सके या फिर मलिन बस्तियों वालों को किफ़ायती दर पे हाउसिंग उपलब्ध कराई जा सके अगर, तो इन समस्याओं से निपटा जा सकता है। तो क्या सरकार ने कुछ इसके लिए कदम उठाए हैं? हाँ, सरकार ने कुछ कदम उठाए हैं, उनके बारे में हम यहाँ चर्चा करेंगे। सरकार ने मौजूदा मलिन बस्तियों की औपचारिक प्रणाली के भीतर लाने हेतु अलग-अलग कदम उठाए हैं। जैसे उन्होंने कई सारी योजनाएँ शुरू की हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हो गए राजीव आवास योजना 2013 में जो शुरू की गई पहल थी। उसके अलावा 2005 में एक मिशन शुरू किया गया था जिसका नाम था Jawaharlal Nehru national urban renewal mission, जिसमें हम लोग शहरी क्षेत्रों का सस्टेनेबल डेवलपमेंट या फिर सतत विकास सुनिश्चित करने पर अपना फोकस लगाए थे। लेकिन मलिन बस्तियों के विकास हेतु अभी भी काफ़ी सारे कार्य करे जाने बाकी हैं। अभी भी काफ़ी गुंजाइश है, काफ़ी स्कोप है, कुछ एरिया बाकी है जहाँ पे हमको अलग-अलग स्कीम्स और लानी पड़ेंगी। अब यहाँ पे आप प्रधानमंत्री आवास योजना की बात कर सकते हैं। ये भी दो में विभाजित है, एक तो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए और एक शहरी क्षेत्रों के लिए है। उसके अलावा आप कह सकते हैं कि भाई अमृत मिशन जो कि आया था स्मार्ट सिटी के लिए, ये अपने आप में स्मार्ट सिटी मिशन की आप बात कर सकते हैं। इन दोनों की तर्ज पर, इन दोनों से इन्फ्लुएंस होके गाँव के विकास पर ध्यान दिया जाना चाहिए, जिससे कि शहरों की तरफ माइग्रेशन को रोका जा सके और गाँव को डेवलप किया जा सके। गाँव में हमको अवसरों को प्रोड्यूस करना पड़ेगा, उत्पन्न करना पड़ेगा, रोजगार सृजन से संबंधित कुछ पहले चलानी पड़ेंगी, उसके औद्योगिकीकरण के बारे में हमको कुछ स्टेप्स लेने चाहिए। तो इस पक, इस प्रकार से आप इसमें और भी कई चीज़ों का जिक्र कर सकते हैं, पर अपना स्ट्रक्चर यही रखें। पहले आप मलिन बस्तियों के बारे में बताएं, फिर उनसे जुड़ी हुई समस्याओं के बारे में बताएं, फिर बताएं सरकार ने क्या विभिन्न पहल ली हैं जिससे कि इन समस्याओं से निपटा जा सके।
अब दोस्तों, अगर आपको अपने किसी भी मुख्य परीक्षा संबंधी प्रश्न में कोई शहरीकरण से संबंधित डेटा लिखना हो तो कई सारे डेटाज हमने यहाँ आपके सामने लाके रख दिए हैं। इसमें से आप चुन सकते हैं और अपने उत्तर को बेहतर बना सकते हैं। सबसे पहले जो शहरी आबादी है वो करीब 461 मिलियन हो चुकी है। उसके अलावा जनसंख्या वृद्धि दर की बात करें तो हर साल करीब सवा दो प्रतिशत के दर से यह बढ़ रही है। राष्ट्रीय आय की बात करें तो ऐसा माना जा रहा है कि 2030 वर्ष तक करीब राष्ट्रीय आय का 75 प्रतिशत शहरों से आएगा। यानी ये चीज़ दिखाती है कि ग्रामीण इलाके कितना पिछड़ रहे हैं, सिर्फ 25 परसेंट ही कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं वह देश की जीडीपी में, देश की आर्थिक उन्नति में। तो उनको भी आगे बढ़ाना इम्पोर्टेंट है, उनके विकास पर ध्यान देना इम्पोर्टेंट है। और इसी कारणवश लोग जो है वो अर्बन एरियाज की तरफ खिंचे चले आ रहे हैं। अगर सकल घरेलू उत्पाद की बात करें, जीडीपी की बात करें, तो उसमें करीब 63 परसेंट का योगदान रहता है शहरों का। तो फिर आप देख लीजिए कि इसी वजह से लोग अर्बन एरियाज की तरफ आ रहे हैं और इस वजह से अर्बन एरियाज की जो है जनसंख्या बढ़ती जा रही है और वहाँ की सुविधाओं पर, उसकी अकोमोडेट करने की क्षमता पर अत्यधिक दबाव पड़ रहा है। निवेश में भी अंतर है, शहरी इलाकों में भारी मात्रा में निवेश किया जा रहा है, ग्रामीण इलाकों में निवेश नहीं किया जाता, उनको नज़रअंदाज किया जाता है। अधिकांश जो राज्य हैं वहाँ पे शहरीकरण की प्रतिशत बढ़ती जा रही है, जैसे कि तमिलनाडु में करीब 43 परसेंट जो है अर्बनाइज्ड हो चुकी है वो। महाराष्ट्र में करीब करीब 42 परसेंट अर्बनाइजेशन है, गुजरात में सैंतीस परसेंट अर्बनाइजेशन है करीब। विश्व के 21 मेगा सिटीज़ में तीन तो यहीं भारत के हैं, एक है मुंबई जिसमें 19 मिलियन लोग हैं, एक है दिल्ली जिसमें 15 मिलियन लोग हैं और एक है कोलकाता जिसमें करीब 14 मिलियन लोग हैं। तो ये आप डेटा लिख सकते हैं और लिख के ये बता सकते हैं एग्जामिनर को कि भाई जो मैं बात कर रहा हूँ कि अर्बनाइजेशन बढ़ता जा रहा है, वो मैं ऐसे ही हवा में नहीं बोल रहा, ये डेटाज हैं जिनके आधार पे मैं ये बात कर रहा हूँ। तो इससे आपको बेहतर नंबर मिलने की संभावना बढ़ जाती है। फिर दोस्तों हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें uttar pradesh में जो population growth हो रही है, जो जनसंख्या वृद्धि हो रही है, एक तो उसको इवैल्यूएट करना है, उसका आकलन करना है आपको। उसके अलावा महिलाओं की भूमिका के बारे में बताना है कि इसको रोकने के लिए महिलाओं ने क्या भूमिका निभाई है। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको बहुत सारा डेटा लिखने की आवश्यकता होगी। आप ये बताएँ कि किस प्रकार से जो uttar pradesh है उसकी जनसंख्या वृद्धि दर नेशनल एवरेज से भी ज़्यादा है, यानी जो भारत की जनसंख्या वृद्धि दर है उससे ज़्यादा है uttar pradesh की। फिर आप कुछ डेटा लिख सकते हैं अलग-अलग चीज़ों से संबंधित। यहाँ पे आप प्रजनन दर, दर से संबंधित कुछ डेटा लिख सकते हैं।
आपको लिखना होगा कितना प्रतिशत हो चुकी है Uttar Pradesh की पॉपुलेशन भारत की पॉपुलेशन के संदर्भ में। उसके अलावा आपको खुद जनसंख्या वृद्धि दर के बारे में लिखना होगा। तो ऐसे डेटाज लिख के आप ये बता सकते हैं कि Uttar Pradesh में जो है पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है और यह एक चिंताजनक विषय है। लेकिन फिर आपको लिखना होगा यहाँ पे महिलाओं की भूमिका। तो महिलाओं की भूमिका में आप ये लिख सकते हैं कि आजकल शिक्षा और जो रोजगार के अवसर प्राप्त हो रहे हैं महिलाओं को, उसी के चलते वह इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पा रही हैं, बेहतर निर्णय ले पा रही हैं। बेहतर निर्णय लेने के कारण वो जो है अपनी शादी को डीले करती हैं। उसके अलावा वो करियर पे ज़्यादा फोकस करना चाहती हैं। आमतौर पर देखा गया है कि ऐसे में महिलाएं चाहती हैं कि फैमिली प्लानिंग मेजर्स पे भरोसा किया जाए। ज़्यादातर घरों में ऐसी महिलाएं जो रोज़गार में अपने पार्टनर का हाथ बटाती हैं, वह समझती हैं कि बच्चों को पालना, उनकी शिक्षा और उनके पालन पोषण संबंधी कितना खर्चा आता है, तो वह लोग इसके चलते कोशिश करते हैं कि एक या ज़्यादा से ज़्यादा दो बच्चे ही हों, जिससे भी काफ़ी हद तक पॉपुलेशन कंट्रोल करने में मदद मिल रही है। और ये जो सब है ये इसीलिए पॉसिबल हो पाया क्योंकि आज हम जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं, आज हम लैंगिक समानता की ओर केंद्रित हैं, तो महिलाओं को इस प्रकार के निर्णय लेने की शक्ति मिलती है, उनको सशक्त बनाया जाता है, जिसके चलते फैमिली प्लानिंग पे अपने आप फोकस बढ़ जाता है, जिसके चलते जनसंख्या वृद्धि दर में कमी आती है। तो इस प्रकार से कनेक्ट करके आप इसका दोस्तों उत्तर लिख सकते हैं। कीवर्ड है इवैल्यूएट या फिर आपको आकलन करना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना होगा कि Uttar Pradesh में जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है और उसकी तुलना करनी होगी आपको भारत की जनसंख्या वृद्धि दर से। इससे आपको ये बताने में मदद मिलेगी कि Uttar Pradesh में जो समस्या है वो कितनी गंभीर है। फिर यहाँ पे कुछ डेटा, कुछ आंकड़ों का उपयोग करें और यहाँ पे फिर दिखाएं कैसे Uttar Pradesh अलग प्रकार की समस्याओं से जूझ रहा है। और फिर अंत में आप ये लिखें किस प्रकार से Uttar Pradesh में जनसंख्या नियंत्रण के मुद्दों पर महिलाएं अहम भूमिका निभा रही हैं। तो दोस्तों देखते हैं हमने इसका उत्तर किस तरह तरीके से बनाया है। सबसे पहले हमने लिखा है कि जो Uttar Pradesh की जनसंख्या वृद्धि दर है वो राष्ट्रीय औसत से भी अधिक है। फिर कुछ डेटाज की हमने मदद ली है, जैसे जनसंख्या वृद्धि दर के बारे में हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ हमने बताया है कि इस दशक में कुल जनसंख्या वृद्धि दर करीब 20% थी, जबकि पिछले दशक में यह 25% हुआ करती थी। यानी थोड़ी स्थिति पिछले दशक के मुकाबले अभी बेहतर है, सुधरी है। तो ये जो हम दिखा रहे हैं इसको हम बाद में जोड़ेंगे कि ये जो स्थिति सुधरी है इसमें महिला का अहम योगदान है। फिर हम भारत के मुकाबले जनसंख्या का प्रतिशत बताएंगे। 2011 वर्ष में भारत की तुलना में Uttar Pradesh की जनसंख्या का प्रतिशत करीब 16.5 था। हालांकि अगर हम 2001 वर्ष में देखेंगे तो यह आंकड़ा करीब 16.16% था।
फिर तीसरा आंकड़ा आप ले सकते हैं प्रजनन दर का। इसमें आपको लिखना है कि Uttar Pradesh जो है वो भारत के सबसे अधिक आबादी वाले राज्य में से एक है और Uttar Pradesh की प्रजनन दर राष्ट्रीय औसत से अधिक है। तो ये तो आपने समस्या दिखा दी। फिर आप कह रहे हैं कि हाल ही में सरकार ने कई सारे कदम उठाए हैं जिससे इस प्रजनन दर में कमी आई है, लेकिन फिर भी वर्तमान प्रजनन दर भारत द्वारा निर्धारित लक्ष्य से अधिक है और लक्ष्य जो निर्धारित किया गया वो है 2.1 का। तो अब ऐसी परिस्थिति में महिलाएं जो हैं वो समाज में अहम भूमिका निभा रही हैं, महिलाएं शिक्षित हो रही हैं, उनको रोजगार के ज़्यादा अवसर प्राप्त हो रहे हैं। इसी के परिणाम स्वरूप महिलाएं बेहतर निर्णय ले पा रही हैं। पहले जिस प्रकार से बाल विवाह प्रचलित था, अब महिलाएं कोशिश करती हैं कि शादी देर से हो और शुरुआत में वह अपने करियर पे फोकस्ड रहती हैं। साथ ही अगर परिवार नियोजन की बात करें तो पुरुषों के साथ मिलकर वह महत्वपूर्ण निर्णय लेने में बराबर की भागीदारी रखती हैं। उनको ये चीज़ का एहसास होता है कि कितना खर्चा आता है एक बच्चे के पालन पोषण पे, उसकी शिक्षा पे। इसी वजह से कोशिश ये की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो बच्चे ही हर परिवार में हो और पूरा ध्यान उन्हीं के पालन पोषण पे दिया जाए, जिससे कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली यानी परोक्ष रूप से फैमिली प्लानिंग को बढ़ावा मिल रहा है। और ये सब पॉसिबल क्यों हो पाया है? क्योंकि आज का जो दौर है इसमें हम लोग लैंगिक समानता के बारे में बात करते हैं। लैंगिक समानता की मदद से स्त्रियों को भी अब परिवार नियोजन में अहम निर्णय लेने की शक्ति मिली है और पुरुषों के साथ मिलके वह परिवार नियोजन संबंधी बेहतर निर्णय ले पा रही हैं। अब दोस्तों ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। इसमें हमने पॉपुलेशन संबंधी कुछ डेटा आपके सामने रखा है। इस, इसमें से किसी भी डेटा को आप अपनी मुख्य परीक्षा में इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले 2011 की जनगणना के अनुसार वह विश्व में दूसरी सबसे बड़ी जनगणना थी। उससे पहले चाइना में हुआ करती थी। ये दो फेजेस में हुई थी, पहली अप्रैल 2010 में जिसमें बिल्डिंग्स और कई सारी चीज़ें ली गईं, और जो दूसरी हुई थी उसमें पॉपुलेशन के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट की गई थी। इसका जो पूरा खर्च आया था वो करीब 439 बिलियन मिलियन डॉलर्स आया था। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो अधिकांश वैश्विक जनगणना है उनके तुलना में प्रति व्यक्ति यह बहुत कम थी। अगर हम लोग जन, जनगणना का औसत देखें तो प्रति व्यक्ति करीब चार डॉलर से ऊपर आता है अलग-अलग नेशंस में जनगणना का जो कॉस्ट है। लेकिन जो भारत है उसमें ये लागत करीब आधा डॉलर प्रति व्यक्ति से भी कम थी। फिर जो भारत की पॉपुलेशन है वो लगातार धीरे-धीरे बढ़ती चली जा रही है और अगर हम बात करें तो अब तो वह चीन की तुलना में भी और तेज़ी से बढ़ रही है। ऐसा माना जाता है कि 2024 के आसपास दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश भारत बन सकता है, यानी वह चीन को ओवरटेक कर सकता है, उससे आगे निकल सकता है। तो ये आप एक चिंताजनक तथ्य के तौर पे मेंशन कर सकते हैं अपने मुख्य परीक्षा में। फिर हम चलते हैं दोस्तों अपने अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे भारत में जनजातियों के सशक्तिकरण में मूल बाधाएँ क्या आती हैं, उनका आपको परीक्षण करना है।
तो परीक्षण ही यहाँ का जो मेन वर्ड हो गया या मुख्य शब्द हो गया, इधर का आप इवैल्यूएट लिख सकते हैं। इवैल्यूएट मतलब आपको अलग अलग उदाहरण देके अलग अलग डेटाज देके इस बात को प्रूव करना है और अलग अलग समस्याएँ बतानी है। इसको शुरुआत आप कैसे करेंगे? पहले आप इस बात को एक्नॉलेज करिए कि भाई Schedule Tribes हमारे देश में अलग अलग समस्याओं का सामना कर रही हैं। तो इस बात पे आपको हामी भर के अपने उत्तर की शुरुआत करनी होगी। फिर आप प्रॉब्लम्स को अगर इवैल्यूएट करना चाहते हैं, उनका मूल्यांकन करना चाहते हैं, तो सबसे पहले समस्याओं को पहचानना ज़रूरी है। तो पहले आप समस्याओं का उल्लेख कीजिए कि ये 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 प्रॉब्लम्स हैं भारत में जनजाति के सशक्तिकरण के संदर्भ में। फिर इन समस्याओं की गंभीरता के बारे में लिखिए। फिर आप लिखिए कि विभिन्न क्षेत्रों में किस तरीके से जनजाति अलग अलग समस्याओं का सामना कर रही है। इसमें आप अपने आप को एक आयाम पे सीमित ना रखें अलग अलग आयाम को कवर करें। जैसे एजुकेशन या फिर शिक्षा के मामले में किस प्रकार समस्याएँ को समस्याओं का सामना कर रही है, रोज़गार के मामले में कैसे समस्याओं का सामना कर रही है, हेल्थ फैसिलिटीज़ के मामले में कर रही है, सैनिटेशन के मामले में कर रही है। तो इस तरीके से काफ़ी सारे एंगल्स कवर करने की कोशिश करें। तो दोस्तों देखते हैं हमने उत्तर किस प्रकार इसका बनाया है। सबसे पहले हमने लिखा है कि आदिवासियों की स्थिति को बेहतर करने के लिए ये कुछ समस्याएँ हैं जिनका समाधान करना अनिवार्य है। सबसे पहले मैंने एजुकेशन के संदर्भ में बात की है कि भाई एजुकेशन या फिर जो उनकी साक्षरता दर है वो बहुत कम है, उसको बढ़ाना इंपॉर्टेंट है। अगर हम बढ़ाने का प्रयास करते हैं, उनको स्कूल्स भेजते हैं, तो उनके ड्रॉप आउट रेट्स भी काफ़ी अधिक हैं। यानी स्कूल को वो बीच में ही किसी कक्षा में छोड़कर चले जाते हैं, वो अपनी पढ़ाई पूरी नहीं करते। हालाँकि सरकार की जो पहले हुई हैं, जो अलग अलग इनिशिएटिव्स आए हैं, उससे इस ड्रॉप रेट को थोड़ा फ़ायदा हुआ है। थोड़ी ड्रॉप रेट तो कम हुई है, लेकिन अभी भी काफ़ी काम किया जाना बाकी है। तो यहाँ पे आप अलग फैक्ट्स या फिगर की मदद से इस चीज़ को प्रूव कर सकते हैं। 1980 के दशक में प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के कार्यक्रम के बावजूद भी आदिवासियों की साक्षरता दर जो थी वो करीब करीब 29 प्रतिशत थी, जबकि जो नॉर्मल या फिर general लिटरेसी रेट थी, general साक्षरता दर थी, वो करीब बावन प्रतिशत पहुँच चुकी थी 1991 तक। तो यानी आप देख रहे हैं दोनों में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। फिर महिलाओं के साथ तो और ख़राब है यहाँ पे, उनकी साक्षरता दर करीब 18 प्रतिशत है और सामान्य श्रेणी की महिला के लिए साक्षरता दर करीब करीब 40 प्रतिशत है। यानी यहाँ से आपने दिखाया कि भाई परिस्थिति गंभीर है। फिर आपने दिखा ये बताया कि एक ही राज्य में आदिवासियों के बीच में साक्षरता दर में अंतर है और अलग-अलग राज्यों में जो आदिवासी रहते हैं उनके बीच में भी साक्षरता दर में अंतर है। तो इतनी ज़्यादा जो डिस्पैरिटीज़ हैं, जो भिन्नताएं हैं, वो भी इस समस्या पैदा करती हैं।
फिर उसके बाद जब हम कोशिश करते हैं इनकी लिटरेसी रेट को बढ़ाने की, इनको स्कूल भेज के, तब हम देखते हैं कि इनके ड्रॉप आउट दर भी काफ़ी ज़्यादा है। पहली से आठवीं क्लास के बीच में कई सारे बच्चे जो हैं वो स्कूल छोड़ देते हैं और आगे किसी और काम में लग जाते हैं। हालांकि सरकार ने कई सारे इसके लिए कदम उठाए और उसके बाद कुछ इसमें गिरावट तो आई है, यानी ज़्यादा बच्चे अब स्कूल में टिकते हैं, वो शिक्षा प्राप्त करते हैं, परंतु सामान्य श्रेणी की तुलना में अब भी यह बहुत अधिक है, जो कि फिर चिंताजनक कारण है। यहाँ पे रोग में वृद्धि है, काफ़ी डिजीज संबंधी इंसिडेंट्स आते हैं। अब उसके साथ भी जुड़े हुए काफ़ी फैक्टर हैं। सबसे पहले अस्वच्छता यहाँ पे बीमारियों का एक कारण बनती है। गरीबी से ग्रसित हैं ये लोग, स्वास्थ्य सुविधाओं की उपलब्धता की कमी है, और अगर कोई ऐसी स्वास्थ्य सेवा है जो उनके रीच में है, जो उनके पास उपलब्ध है, तो कई सारी सामाजिक बाधाएं हैं जो उनको वहां तक जाने में ऑब्स्टिकल क्रिएट करती हैं या फिर बाधाएं क्रिएट करती हैं। फिर मैलन्यूट्रिशन या फिर कुपोषण की दर भी अधिक है। ये जो समस्या है ज़्यादातर आदिवासी बच्चों और महिलाओं में देखी जाती है। विशेष रूप से जो प्रिमिटिव ट्राइबल हैं, जो आदिम आदिवासी हैं, उनमें तो कुपोषण की बहुत ज़्यादा समस्याएं देखी जाती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने उड़ीसा के कुछ क्षेत्रों के ट्राइबल्स के बारे में बात की है, जैसे फूलबनी, कोरापुट, सुंदरगढ़, इन जिलों के जो आदिवासी है उनमें मैलन्यूट्रिशन एक गंभीर समस्या है, कुपोषण गंभीर समस्या है। फिर कृषि और शिफ्टिंग कल्टीवेशन, आज भी ये लोग इसको प्रैक्टिस करते हैं, जिसकी वजह से इनको ज़्यादा उपज मिल नहीं पाती, ज़्यादा इनकी आय हो नहीं पाती। उनको आमतौर पे वन अधिकारों से वंचित कर दिया जाता है, उनको उनकी ही ज़मीन से बाहर निकाल दिया जाता है। अगर किसी सार्वजनिक उद्देश्य के लिए उनकी भूमि का अधिग्रहण कर लिया गया तो उनसे जबरन वो जगह खाली करवा दी जाती है, उस पर सरकारी अतिक्रमण कर लिया जाता है। और समस्या तब होती है जब उनको किसी दूसरी जगह भी स्थान नहीं दिया जाता, उनका विस्थापन कर दिया जाता है। बहुत गिने चुने ही ऐसे आदिवासी हैं जिनको पुनर्वास की सुविधाओं का लाभ मिल पाया है। फिर उसके बाद ज़्यादातर जो आदिवासी हैं वो ऋणग्रस्त हैं, उनको बंधुआ श्रमिक बना लिया जाता है, उनसे कार्य कराया जाता है और उनको पैसा भी नहीं दिया जाता। कुछ क्षेत्र के आदिवासी शराब के निर्माण में, उसके उत्पादन में लगे हुए हैं, लेकिन जो वहाँ पे एक्साइज ड्यूटी है, ये उत्पाद शुल्क है, उसकी वजह से वो दरिद्रता का सामना कर रहे हैं। जनजातीय जो महिलाएं हैं उनको नेग्लेक्ट किया जा रहा है, वो एक वल्नरेबल सेक्शन बन के रह गई हैं, एक कमज़ोर समूह बनी रहती हैं। तो परिणाम स्वरूप वो बहुत ज़्यादा अस्वस्थ रहती हैं, कुपोषित रहती हैं और वह आमतौर पर अशिक्षित भी रह जाती हैं। तो ये कुछ समस्याएं हैं जिसका आपने इवैल्यूएशन किया। अब हमने यहाँ आपके लिए कुछ कमिटी और उनकी सिफारिश के बारे में लिखा है जिसको आप अपने मुख्य परीक्षा में इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले ढेबर कमीशन की हम बात कर रहे हैं। जो ढेबर कमीशन थी 1960 में एस्टैब्लिश हुई थी।
इसकी जो स्थापना है 1960 में की गई थी और इसका मेन उद्देश्य था जो भी जनजातीय क्षेत्र हैं उनमें क्या सुधार किए जा सकते हैं इसकी पहचान करना। तो इन्होंने एक इंपॉर्टेंट सिफारिश ये दी थी कि किसी भी क्षेत्र में अगर 50 प्रतिशत से ज़्यादा आदिवासी रहते हैं तो उस पूरे क्षेत्र को आप आदिवासी क्षेत्र करार दे दीजिए, उससे वहाँ पे बेहतर सरकार का ध्यान जा पाएगा और उस एरिया में जनजाति संबंधी जो स्कीम्स हैं उसका बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हो पाएगा, ज़्यादा उस पर हम लोग ध्यान रख पाएंगे। फिर 1965 में एक लोकूर समिति बनी थी, उसकी स्थापना हुई थी अनुसूचित जनजातियों को नामित करने के लिए। उनको बताना था किस आधार पर इनको नामित किया जाना चाहिए। तो ऐसे इन्होंने पांच मानदंडों के बारे में बताया था। अगर उनमें प्रिमिटिव कैरेक्टरिस्टिक हो या फिर आदिम विशेषताएं, उसके अलावा उनका जो कल्चर है वो अलग हो, अलग संस्कृति हो, उनके जोग्राफिकल आइसोलेशन हो, वो भौगोलिक भौगोलिक तौर पे एक अलग क्षेत्र में रहते हों, उनके अंदर बाकी लोगों से बातचीत करने की अनिच्छा हो और उनमें अगर बैकवर्डनेस या फिर पिछड़ापन हो तो आप उनको अनुसूचित जाति घोषित कर सकते हैं। फिर 2002 से 4 के बीच में एक भूरिया आयोग बनाया गया था। इन्होंने आदिवासियों से संबंधित कई सारे क्षेत्रों के बारे में जांच की और उनकी समस्याओं का कैसे समाधान किया जाए इसके ऊपर सिफारिश अपनी दी थी। फिर एक उच्च स्तरीय समिति बनाई गई 2013 में, जिसको हम लोग जाजा समिति भी कहते हैं। इनको बेसिकली पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर देखना था कि भाई जनजातियों के निर्वाह और रोजगार के साधन क्या बनाए जा सकते हैं, उनकी शिक्षा को कैसे बढ़ाया जा सकता है, स्वास्थ्य संबंधी जो समस्याएं हैं उसका क्या समाधान निकाला जा सकता है, और जो उनका जबरन विस्थापन किया जाता है फिर उनको वापस दूसरी जगह पे रिहैबिलिटेट भी नहीं किया जाता और उनका जो पलायन किया जाता है इसके संबंध में किस प्रकार हम समाधान निकाल सकते हैं। फिर हम चलते हैं दोस्तों अपने अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे हमको Heritage Arc के बारे में बताना है और बताना है कि पर्यटन संभावनाओं की दृष्टि से इसका क्या महत्व है Uttar Pradesh में। इसमें कोई मुख्य शब्द है नहीं, सीधी सी बात आपको ये लिखते हुए करनी होगी शुरुआत कि Uttar Pradesh में टूरिज्म का बहुत अच्छा पोटेंशियल है, वह लोगों को, वो टूरिस्ट को आकर्षित करता है। और फिर उसी पहल के अंदर आप लिखें Heritage Arc सरकार द्वारा शुरू की गई एक पहल है और फिर इसके बारे में आप बता दीजिए। तो दोस्तों देखिए हमने उत्तर किस प्रकार से लिखा है। सबसे पहले Uttar Pradesh की आपको तारीफ करनी होगी कि वह पर्यटकों के लिए कैसे एक आकर्षण का केंद्र बना है और सरकार की इसमें क्या भूमिका रही है जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट को आकर्षित कर पाए। तो सरकार ने इसकी समृद्ध संस्कृति और विरासत को प्रदर्शित करने में कोई कमी नहीं छोड़ी, वह लगातार लगातार इसी प्रयास में जुड़े हुए हैं। जो पर्यटन आयोग है इस राज्य का, वह इसके अंदर पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए Heritage Arc का कॉन्सेप्ट लेके आया है। यह सरकार के प्रयासों में से एक प्रयास है जो इस क्षेत्र को टूरिस्ट के लिए और ज़्यादा आकर्षक बना सकता है।
अब Heritage Arc है क्या? देखिए, करीब 700 किलोमीटर का क्षेत्र कवर करने वाला ये एक त्रिभुज नेटवर्क है जो आगरा से लखनऊ और वाराणसी तक फैला हुआ है। देखिए, यहाँ पे आप दोस्तों समझ पा रहे हैं, आगरा से शुरू हुआ है ये, फिर लखनऊ और वाराणसी को टच करता है। करीब इस प्रकार से ये 700 किलोमीटर का नेटवर्क सरकार ने बनाया है। सरकार चाहती ये है कि इस Heritage Arc की मदद से Uttar Pradesh के ऐतिहासिक पहलू, उसके सांस्कृतिक पहलू और उसके जो प्राकृतिक पहलू हैं उसको दर्शाया जाए, जो समृद्ध विरासत है इस राज्य की उसको दर्शाया जाए और टूरिस्ट को अट्रैक्ट किया जाए इस क्षेत्र को एक्सप्लोर करने के लिए। अब यह जो क्षेत्र है यहाँ पे स्मारक हैं, तीर्थस्थल हैं, आध्यात्मिक अनुभव हो सकता है किसी भी यात्री को, और वन्य जीवन से संबंधित अगर कोई चीज़ें एक्सप्लोर करना चाहता है तो उसकी भी यहाँ पे शानदार झलक पाने को मिलेगी उस व्यक्ति को। अब ये जो सरकार की पहल है ये ना केवल तीन शहरों की संस्कृति, ऐतिहासिक स्थापत्य और आध्यात्मिक विरासत को पुनर्जीवित करने पर ध्यान केंद्रित करेगी, बल्कि पर्यटकों में एक इंटरेस्ट जगाएगी कि वह आसपास के स्थानों को भी एक्सप्लोर करें और उन क्षेत्रों में जो ऐसी चीज़ें हैं, जो ऐसी विरासत है जो बसी हुई है, उसको देखें और उसका आनंद लें। तो बेसिकली Uttar Pradesh में टूरिज्म को बढ़ाने के लिए ये एक पहल शुरू की गई है। ये उस समय का current affair था, तो उस समय ये ज़्यादा रेलेवेंट था। आज के समय में इसका रेलेवेंस थोड़ा कम है, फिर भी हमने जान लिया कि ये किस प्रकार की एक पहल है। आप आने वाले एग्जाम में अगर टूरिज्म के ऊपर कोई क्वेश्चन आए तो Heritage Arc को एक उदाहरण के तौर पे लिख सकते हैं और कह सकते हैं सरकार इस प्रकार की पहलें लगातार लेके आ रही है, जिसकी वजह से Uttar Pradesh टूरिस्ट के लिए और आकर्षक एक जोन बनता चला जा रहा है। तो दोस्तों, अपने आज के लेक्चर में हम यहीं तक के सवाल का डिस्कशन रखेंगे। आने वाले लेक्चर्स में हम इसके आगे के सवाल आपके साथ डिस्कस करेंगे। आप पूरे लेक्चर में मेरे साथ बने रहे, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ।